नमस्कार दोस्तों आप जूड़ चुके वाईस ओफ एमपी से और मैं हूँ अब्दुलली इरानी आज अश्टमी का दिन है और जे भाद्वा माता के मंदिर पे आप देख सकते हैं कि जबर्दस रूप से लोगों का हुझूम उमड़ा आए काफी संक्या में दर्शनारती यहां पर आए हुए है जो भाद्वा माता के दर्शन करने के लिए आतूर है इन लोग के दिल में मन में कही तरह की मुरादे हैं कही तरह की मननत हैं और भाद्वा माता को ये सभी लोग बड़ा चमतकारिक इस्थान मानते हैं पूरी दुनिया पूरे संसार के लोग इससार को चमतकारिक मानते हैं मेरे साथ मोजूद है कहीं लोग आई है इंसे बात करते हैं महा बादो आता के लिए क्या काएंगे बाओ जी बादो आता के लिए हैं क्या काएंगे व्यजarms नहीं है कि हम हर साल हे Hang From Sand के लिए और बहुत सरे जमदकार माता एक जी के हम मीं पापा पो लेके आते हैं हर साल बोग दूर-डूर से लोग का टुरिछ उसे imam यह नहीं पे वि doc मानियते हैं कि जो ती लक्वय को पेशेंट से मरीज रहेते हैं political लगमा दूर हो जाता है यह चमत करते हैं देखने को मिलता है है हर साल आते हैं बहुत अच्छा काम है बादा माता का ठीक दहने बाद कि आप साय क्या क्या वहतों सुना सभी दर्शनरथियों करें बहुत वहत प्लाब में अपड़ान कि महित कर दर्शन करके हमें बहुत संघ्रीका अनुभा होता है और हमें बहुत अच्छा होता है हम परताबगर जिले से आये हैं कडियावत गाउं से और मेरा नाम रादेश हम बेरागी है आप बताइए वहुजी कहां से आये मैं निमस सीटी से आया हूं माता जी के दर्शन करने हर साल आता हूं अच्छा मतलब आप अश्टमी पहर साल आते हैं यहां पर जी मुझे पांच वर्श हो गए लगाता राता हूं में और माता जी यहां हर मनों कामना पूर्ण होती है और एक बार मैया जी का जे कर लगए बोर से बुलिए बादा माता हूं आते ठी है अच्छा माया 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 बादा माता के दरबार में नवरात्री मेला 22 से शुरू हा था आज 29 तरीक को मा अश्टमी का हवन साड़े दस बज़े होगा और यह भादा माता सस्तान की तरब से सारी व्यवस्ता है की जाती है यात्रों को सभी के द्वारा पानी की व्यवस्ता है अन्यचेतर की व्यवस्ता है सारी विस्ता की जाती है और क्या क्या आयजेंगे कब तक लो और पहुँचेंगे कितने लोग पहुंचते हैं आज आज अश्टमी को नीमत से मनासा सबी जगे से लोग पेदल आते हैं रात को मा के हवन में शामिल होते हैं और वापस सी बसों से कई साधन से निकल दरते हैं भागवा माता को चमतकारिक स्थान माना जाता है इनकी शान में क्या कहेंगा मा का रूप निर्यालाय साब हमने तो ऐसे देखा है कि बिल्कुल चार चार पांच पांच जने तोक के लेके आते हैं वह हाथो हाथ चलके जाते हैं और यहां के भभूती पानी और कुछ निकना तेल की मालिश यह करने से माता जी सब दूर लखवे का रोग और सब रोग दू इसे तकलिफ सब दूर हो जाती है और कोई सुख शांती खूब मिलती है और पुड़ा मतपर्देश से यहां से बढ़के कोई अस्तानी और सभी समाज के आते कोई मतवेद नहीं है कोई भ्याओ सबसे और माफ सुख शांती खूब दे कणिवातरी कमी निरी कितने साल से आ होता है यहां पर सब अच्छा होता है आने बाद कोशी बीमारी होता उटमीटिक दावना हो तो खतम हो जा और खाली मा का नाम जालो वाएं भी तकलिफ खतम हो जाए यह हम सितामुत ऐसे लावरी ओं सा है और आज अश्टमी की है तो माताजी दर्शन के लिए है क्या माताजी के बारे में क्या कहें और इस संसार में कौन सा ऐसा कवी है साहितिकार है जो disabilities मा के premise का डिनितनी का यहिए ङौफ्म उथ वेदों से बठानी सबसे जाती आप पत्तक्र sluade में क्या हैं यह वी दाभावडी का है इसके मैं मालवा के पसम्हिद साहितिकार रहें बाल क मालवी में बहुत अच्छा लिखा है आपको धनिवारी इस बात का कि यह बात हैं आप पुरी देश तक जंजंग तक पहुंचाएं और यहां पे लोग नजने कितने ही लोग हो उनका भला हो उनके जीवन खुशियां आए और वो लड़े हैं पंडी जी आप कहां से पादा रहे हैं मनासा से कवी दादू प्रजाबती बताया जाता है और यह बड़ी है अच्छी माता जी है इनका रूप भी बताया जाता है हमारे जो दादा जी होते हैं वो बच्पन का होता है और दिन में होता है वो एक जवान होता है और जो एक शाम लिए और यहां पर बहुत अच्छा इस्तान है माता जी की बहुत महिमा है बहुत जोदार महिमा है वहां है बहुत अपरंपारलोगोर को माता जी का अचिर्वद मिलें का उशर है बारी भीड़ आ रहे है बाम हता के लिए आप यहां सेवा में पूझा में क्या कहीं है आस्ता का सेलाब है और बहुत पब्लिक आ रही है महतारानी मनोकामना सब की पूर्ण कर रही है और आज अश्त में हो गई है आज कितने लोग आते होंगे आपके हिसाब से आज करीब करीब पिंचा लाग नोग तो आएंगे आएंगे आज रात में बीड बढ़ जाएगी और कल नौमी तक भी चलेगा अगा अश्रवाद अंदों को आखें मिलती है किसिक своих लगवा हो जाता है तो हो ज्मातवा को जाता है और मातारानी जिख्र किको आज बेसे लाग, आज दोसे इंगे अच्छा लगता है यहां और अच्छा लकता है यहान लगता है अध्यारे संतोσ और भाता है मन में शान्ती मिलती है और बढ़या लगता है कितने टाइम शारे कहां से आया है मैं मंसुर जीले से और कंगेटी गाहों से आई हूँ जब भी टाइम मा का हुकम होता है हम आते हैं आपने देखा किस तरह से भक्त पूरी शद्दा के साथ यहां पर उमर रहे हैं अस्टमी का आउसर है और अस्टमी के आउसर पर खास तोर पे लोग यहां पर शद्दा उनत होकर दर्शन के लिए पहुँच रहे हैं अपने मन में बहुत सारी जो उनकी तकलीफ हैं जो उनके दिल की मुराद हैं मनत लेकर लोग आ रहे हैं लोगों ने अपनी अलग अलग पृतिकरिया भी जाहिर की कि कहा कहा से लोग आये कितनी दूर दराज से लोग आये लोगों की भीड काफी ज्यादा संक्या में उमर ने लगी है यहां पर पुलिस ने भी अपनी चाक चोकन वे विवस्था कर रखी है विबिन संस्था भी विवस्थाहों में लगी हुई है अलग-अलग तरह से समाज से भी भी अपने कारियों में मश्गूल हैं यहां पर और जोड़ा हैं जो दर्शनारती है वो यहां पर आ रहे हैं शद्दा की भालत के साथ वोग अपने प्रसाद यहां पर अर्पिट कर रहे हैं प्रशाद चड़ा रहे हैं फूल चड़ा रहे हैं और माता के दर्बार में हाजिर होकर दुआए मांग रहे हैं आपने देखा किस कदर लोगों के अंदर उत्सा और जोश है वाइस ऑफ एंपी के लिए मेरे सायोगी पावन राव शिंदे के स आप अब्डूलाली इरान